हेलो दोस्तों, YouNext में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं canesupervisor भर्ती के बारे में। तो आप सबको बता दें, canesupervisor भर्ती में जो है Court का फ़ैसला आ चुका है और अब इसकी नियुक्ति कब तक होगी हम लोग इस इसके बारे में यहाँ पे इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आप सबके लिए ब्रेकिंग न्यूज है ये, क्योंकि canesupervisor वाले अभ्यर्थी लगातार परेशान थे क्योंकि इनकी भर्ती 2016 की है और 2016 से इनकी भर्ती फंसी हुई थी। लास्ट में जाकर के जब फाइनल रिजल्ट आया तो Court केस हो गया। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Court का क्या फैसला आया। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और Ag-TA joining से रिलेटेड भी कुछ अपडेट्स है जो कि आगे आप लोग वीडियो में देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके दोनों news को। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग canesupervisor भर्ती के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम लोग Ag-TA joining से रिलेटेड जो भी जानकारी है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो आप सब यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए आज 14 तारीख का डेट है और ये प्रेस नोट कार्यालय आयुक्त गन्ना एवं चीनी उत्तर प्रदेश का है। आप यहाँ देख सकते हैं, ये थोड़ा सा ब्लर है इसलिए मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ। यहाँ का लखनऊ खंडपीठ के निर्देशादेश दिनांक 13/8/2021 से प्रशस्त हुआ गन्ना पर्यवेक्षकों की नियुक्ति का मार्ग। तो अब जो है गन्ना पर्यवेक्षक की नियुक्ति का मार्ग जो है प्रशस्त हो चुका है। गन्ना पर्यवेक्षक सेवा नियमावली में दी गई अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता के अनुसार ही होगी नियुक्तियाँ। यहाँ कहा जा रहा है कि गन्ना पर्यवेक्षक सेवा नियमावली में दी गई अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता के अनुसार ही होगी नियुक्तियां। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की संस्तुति प्राप्त होते ही गन्ना पर्यवेक्षकों के चार सौ सैंतीस पदों पर नियमानुसार नियुक्ति प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। तो आगे कहा जा रहा है, प्रदेश के आयुक्त गन्ना एवं चीनी श्री संजय और मुशर रेड्डी ने बताया कि उच्च न्यायालय खंडपीठ लखनऊ द्वारा गन्ना पर्यवेक्षकों की सेवा नियमावली में अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता के आधार पर ही नियुक्ति देने के जाने वाले जाने हेतु अपना आदेश पारित कर दिया गया है। इस संबंध में विस्तृत जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि प्रदेश सरकार द्वारा बेरोजगार युवाओं को अधिकाधिक रोजगार सृजन हेतु पारित निर्देशों के क्रम में शासन द्वारा गन्ना पर्यवेक्षक की नियुक्ति करने हेतु चार सौ सैंतीस पदों के लिए अधियाचन अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को प्रेषित किया गया था। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा उक्त नियुक्ति हेतु लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार की प्रक्रिया संपन्न कर ली गई, लेकिन डोएक सोसाइटी द्वारा प्रदत्त ट्रिपल सी प्रमाण पत्र जिन अभ्यर्थियों के पास नहीं था उनके द्वारा कृषि स्नातक में विषय के रूप में कंप्यूटर से संबंधित पाठ्यक्रम उत्तीर्ण किया गया हो को साक्षात्कार में शामिल न करने के फलस्वरूप मोहित कुमार एवं अन्य द्वारा उच्च न्यायालय लखनऊ खंडपीठ में रिट याचिका मोहित कुमार द्वारा एवं अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य एवं रिट याचिका मोहित कुमार एवं अन्य बनाम द्वारा राज्य योजित की गई, जिसमें याचीगणों के साक्षात्कार पर विचार किए जाने का निर्देश दिया गया। तो दोस्तों यहाँ पर आप सबको बता दें, जिनके पास ट्रिपल सी नहीं था उन लोगों ने इस बात के लिए रिट डाला था कि उनके पास agriculture में जो है डिग्री है यहाँ पर इनके पास कंप्यूटर की, तो इस पर इन्होंने एक रिट डाल दिया था लखनऊ खंडपीठ में, इसी वजह से ये भर्ती फंसी हुई थी। लेकिन आप आगे देखिए, कहा जा रहा है कि उच्च न्यायालय के उपयुक्त आदेश निर्देश दस तीन दो हज़ार इक्कीस के विरुद्ध विभाग द्वारा विशेष अपील उत्तर प्रदेश राज्य बनाम मोहित कुमार व अन्य द्वारा तथा विशेष अपील उत्तर प्रदेश राज्य एवं अन्य बनाम मोहित कुमार योजित की गई, जिसमें उच्च न्यायालय खंडपीठ लखनऊ के आदेश दिनांक तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस द्वारा विभाग द्वारा प्रस्तुत आधारों एवं तथ्य के दृष्टिगत उक्त विशेष अपीलों में विभाग के पक्ष में अपना निर्णय पारित किया है, जिसमें उक्त चार सौ सैंतीस पदों पर गन्ना पर्यवेक्षकों की नियुक्ति का मार्ग प्रशस्त हो गया है। आगे कहा जा रहा है, गन्ना किसानों एवं चीनी मिल में मध्य गन्ना पर्यवेक्षक महत्वपूर्ण कड़ी है और गन्ना किसानों की आय दुगुनी करने एवं गन्ना किसान के उत्तर उत्तरोत्तर वृद्धि लाने के साथ साथ बेरोजगार कृषि विज्ञान स्नातकों को रोजगार का अवसर मिलने से उनके परिवार के भरण पोषण एवं आजीविका का स्थायी साधन मिल सकेगा। पर्यवेक्षकों की तैनाती से फील्ड के लेवल कर्मचारियों की कमी दूर होगी तथा विकास कार्यक्रमों के बेहतर संपादन में गतिशीलता आएगी तथा उनकी कृषि संबंधी तकनीकी जानकारी एवं विशेषज्ञता का लाभ गन्ना किसानों को मिल सकेगा। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं कि गन जो इनका अपना है विभाग, उसके पक्ष में ही कोर्ट का फैसला आया है। अब जल्द ही जैसे ही फाइल जो है आपका निदेशालय जाएगा, यहाँ से गन्ना विभाग जाएगा यूपी ट्रिपल एस सी से, वैसे ही आपकी जो है joining के लिए डेट दे दिया जाएगा और आप सबकी joining हो जाएगी। तो दोस्तों, जितने भी cane supervisor वाले अभ्यर्थी हैं उन सब के लिए ये बहुत ही खुशी की बात है और ये खुशखबरी है, आप समझ लीजिए, क्योंकि इन इन लोगों की भर्ती काफ़ी टाइम से अटकी हुई थी, आप लोग काफ़ी टाइम से इंतजार कर रहे थे, तो आपका इंतजार अब बहुत जल्द खत्म होगा और बहुत जल्द जो है आपकी जो फाइल है वो भेज दी जाएगी गन्ना विभाग। और आप सबको बता दें कि आप लोग अपनी joining का जो उम्मीद है वो सितंबर के लास्ट वीक तक कर सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि इस मंथ में जो है ये Ag-TA की joining फाइनल हो चुकी है, तो इसीलिए इस मंथ में तो उम्मीद अब कम है, लेकिन सितंबर के लास्ट वीक तक ए cane supervisor वालों की joining हो जाएगी। क्योंकि वीडियो के शुरुआत में ही मैंने आप सबको बताया था कि cane supervisor वाले जो news है उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि Ag-TA की joining कब तक होगी। तो मैंने आप लोगों को परसों ही इन्फॉर्म कर दिया था, जो भी जानकारी मिली थी उसके अनुसार कि आपका जो है नोटिस वो सत्रह अठारह तक आ जाएगा, यानी कि बीस से पहले किसी भी दिन। तो दोस्तों आप सबको बता दें आज है चौदह तारीख और कल तो संडे हो जाएगा और पंद्रह अगस्त भी है, तो परसों के बाद से आप लोग इंतज़ार कर सकते हैं। जितने भी Ag-TA वाले अभ्यर्थी हैं उनके पास उनको मोबाइल में मैसेज के द्वारा और ईमेल के द्वारा भी उनको इन्फॉर्म किया जाएगा। लेकिन आप सबको बता दें, आप लोग जो agriculture डिपार्टमेंट का साइट है अपना ऑफिशियल जो उत्तर प्रदेश का, उसको भी चेक करते रहिए, वहाँ भी नोटिस जारी किया जाएगा। और अगर आपके पास आपका फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी नहीं है तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। आप सब बार बार लगातार ही आप लोग साइट चेक करते रहिए और अगर किसी एक भी अभ्यर्थी के पास को पता चलता है तो आप लोगों को पता चल ही जाएगा। उसके बाद जो है अगर आपने आपका फ़ोन नंबर खो भी गया है तो भी घबराने की कोई बात नहीं है। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के वहाँ पे अपना नंबर रजिस्टर कर सकते हैं। नया जो आपका नंबर है वो वही नंबर फिर आपका चलेगा। तो इसलिए अगर किसी का ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर नहीं है तो उनको बार बार परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आप सबको बता दें कि उम्मीद की जा रही है कि आपका जो है पंद्रह के बाद यानी कि परसों से सोलह से आपका नोटिस जारी कर दिया जाएगा और लगभग एक सप्ताह का टाइम लगेगा काउंसलिंग होने में, क्योंकि इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं एलडी ग्रेड वालों की जो JOINING हुई है अभी बारह तारीख को, उनकी काउंसलिंग 28 जुलाई से लेके 4 अगस्त तक चला था और उसके बाद 12 तारीख को उनकी JOINING हुई। तो मान लीजिए कि अगर Ag-TA का जो काउंसलिंग है वो अगर 20 से भी स्टार्ट होता है तो लगभग एक सप्ताह चलेगा, क्योंकि एलटी ग्रेड में जो कैंडिडेट्स की संख्या है वो लगभग 2800 थी और हमारे में कैंडिडेट्स की संख्या 2000 है। तो उस हिसाब से यहाँ भी एक सप्ताह आपका काउंसलिंग चलेगा और उसके बाद अगस्त के लास्ट वीक में JOINING होना पक्का है, क्योंकि मैंने आप लोगों को परसों सारी बात बता दी थी, फिर भी आप लोग बार बार कमेंट कर रहे हैं कि Ag-TA की JOINING कब होगी, Ag-TA से रिलेटेड कोई news दीजिए। तो दोस्तों फिलहाल जो है यही जानकारी है और यही news बार बार पता चल रहा है। तो आप सबको बता दें कि एक ही बार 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 जो है एक ही बात को हम लोग भी निदेशालय में नहीं पूछ सकते हैं, क्योंकि किसी से बात करना और एक ही बात को बार बार पूछना उनको इरिटेट करना हो जाता है। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी मिली है। एटलीस्ट आप लोग एक सप्ताह थोड़ा सा पेशेंस रखिए और सोलह सत्रह के बाद आपके पास मैसेज आने लगेंगे। और आप सबको बता दें इस बार का जो है आपका लेट नहीं होगा, आपकी JOINING अगस्त के लास्ट वीक तक हो जाएगी। तो दोस्तों ये सारी अपडेट थी canesupervisor को लेकर के और Ag-TA को लेके। तो दोनों ही भर्ती की JOINING बहुत जल्द होगी, तो आप सब खुश रहिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.